नोएडा की सेक्टर तिरानवे में बनी सुपरटेक एमराल्ड कोर्ट के 32 मंजिला Twin Tower रविवार को ध्वस्त कर दिए जाएंगे। 200 करोड़ से ज्यादा की लागत में बने इन टावर्स को गिराने में करीब 20 करोड़ रुपए का खर्च आने की बात कही जा रही है। इन सब के बीच सवाल ये उठ रहा है कि आखिर इन टावर्स को गिराया क्यों जा रहा है? अगर ये टावर्स अनियमितता बरत कर बनाए गए हैं तो 32 मंजिल की इमारत खड़ी कैसे हो गई? बिल्डर ने नियमों को कैसे ताक पर रखा और नोएडा अथॉरिटी के अधिकारी क्या कर रहे थे? आइए जानते हैं। कहानी 23 नवंबर 2004 से शुरू होती है, जब नोएडा अथॉरिटी ने सेक्टर तिरानवे ए स्थित प्लॉट नंबर चार को एमराल्ड कोर्ट के लिए आवंटित किया। आवंटन के साथ ग्राउंड फ्लोर समेत 9 मंजिल तक मकान बनाने की अनुमति मिली। दो साल बाद 29 दिसंबर 2006 को अनुमति में संशोधन कर दिया गया। नोएडा अथॉरिटी ने संशोधन करके सुपरटेक को 9 की जगह 11 मंजिल तक फ्लैट बनाने की अनुमति दे दी। इसके बाद अथॉरिटी ने टावर बनाने की संख्या में भी इजाफा कर दिया। पहले 14 टावर बनने थे, जिन्हें बढ़ाकर पहले 15 और फिर 16 कर दिया गया। 2009 में इसमें फिर से इजाफा किया गया। 26 नवंबर 2009 को नोएडा अथॉरिटी ने फिर से 17 टावर बनाने का नक्शा पास कर दिया। 2 मार्च 2012 को टावर 16 और 17 के लिए एफआर में फिर बदलाव किया गया और इस संशोधन के बाद इन दोनों टावर को 40 मंजिल तक करने की अनुमति मिल गई। इसकी ऊंचाई 121 मीटर तय की गई। दोनों टावर के बीच की दूरी महज 9 मीटर रखी गई, जबकि नियम के मुताबिक दो टावरों के बीच की दूरी कम से कम 16 मीटर होनी चाहिए। अनुमति मिलने के बाद सुपरटेक समूह ने एक टावर में 32 मंजिल तक, जबकि दूसरे टावर में 29 मंजिल तक का निर्माण भी पूरा कर दिया। इसके बाद मामला पहुंचा कोर्ट और ऐसा पहुंचा कि टावर बनाने में हुए भ्रष्टाचार की परतें एक के बाद एक खुलती गईं। ऐसी खुली कि आज इन टावर को जमींजोत करने की नौबत आ गई। आखिर मामला कोर्ट कैसे पहुंचा? फ्लैट बायर्स ने 2009 में आरडब्ल्यू बनाया और इसी आरडब्ल्यू ने सुपरटेक के खिलाफ कानूनी लड़ाई की शुरुआत की। Twin Tower के अवैध निर्माण को लेकर आरडब्ल्यू ने पहले नोएडा अथॉरिटी में गुहार लगाई। अथॉरिटी में कोर्ट की सुनवाई नहीं हुई तो आरडब्ल्यू इलाहाबाद हाई कोर्ट पहुंचा। 2014 में हाई कोर्ट ने Twin Tower तोड़ने का आदेश जारी किया। शुरुआती जांच में नोएडा अथॉरिटी के करीब 15 अधिकारी और कर्मचारी दोषी माने गए। इसके बाद एक हाई लेवल जांच कमेटी ने मामले की पूरी जांच की। इसकी जांच रिपोर्ट के बाद अथॉरिटी के 24 अधिकारियों और कर्मचारियों के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई। अब जब हाईकोर्ट ने 2014 में टावर गिराने का आदेश दे दिया था तो इसे गिराने में आठ साल क्यों लग गए?
चलिए जानते हैं। इलाहाबाद हाईकोर्ट के फैसले के खिलाफ सुपरटेक सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया। सुप्रीम कोर्ट में सात साल लड़ाई चली, जिसके बाद 31 अगस्त 2021 को सुप्रीम कोर्ट ने इलाहाबाद हाई कोर्ट के फैसले को बरकरार रखा। सुप्रीम कोर्ट ने तीन महीने के अंदर Twin Tower को गिराने का आदेश दिया, जिसके बाद इस तारीख को बढ़ाकर 22 मई 2022 कर दिया गया। हालांकि समय सीमा में तैयारी पूरी नहीं हो पाने के कारण तारीख को फिर से बढ़ा दिया गया और सुप्रीम कोर्ट के आदेश के तहत 28 अगस्त को दोपहर ढाई बजे Twin Tower को गिरा दिया जाएगा। Twin Tower के इस भ्रष्टाचार के बारे में आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।